Hello friends, Bilung Gardening को आपका स्वागत है। आज मैं मेरे garden में सेवंती का प्लांट कैसा खिला है उसी को आपको दिखाना चाहूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए मेरा पूना वैरायटी का प्लांट कैसे फूलों से भर गया है। ये ये एक वैरायटी है फ्रेंड्स, देखिए। ये सब मैं छोटा प्लांट खरीदी थी तो फूलों से ये भर गया है और इसमें पत्ता नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स, देखिए। दो दो तीन बार मैं पिंच करी थी, पिंचिंग करी थी प्लांट को, इसीलिए इतना भर गया है फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप उसका रिजल्ट। और इसमें कलियां बहुत जल्दी आती है फ्रेंड्स। एक बार आया था तो मैं उसको भी पिंच कर दी थी, तो तभी जाके इतना बड़ा हुआ है। ये देखिए, ये सब मेरा नया वैरायटी है ये ये साल का फ्रेंड्स। ये देखिए, ये भी बहुत सुंदर दिखता है फ्रेंड्स। ये ये देखिए, एक साइकिल वाला आया था, उसी के पास से मैं घर के सामने में बेचने के लिए आया था, उसी से मैं ये प्लांट सब खरीदी थी। ये देखिए, ये सब मेरा नया नया कलेक्शन है ये साल का। और यही सब ही मेरा सबसे पहले खिल गया है मेरे garden में। और मेरा जो पुराना कलेक्शन है वो सबका जस्ट ऐसे ही खिला है, ये देख सकते हैं। लेकिन सब नहीं खिला है फ्रेंड्स, ये साल मेरा थोड़ा सा लेट हो गया, नहीं तो दिसंबर में, दिसंबर फर्स्ट सेकेंड वीक में मेरे यहाँ ये गुलदाउदी का पौधा भर जाता है फूलों से। लेकिन ये साल थोड़ा लेट हो गया है फ्रेंड। ये देख सकते हैं, ये ऐसे ही खिला है। कुछ प्लांट में अभी कलियां हैं, उसमें खिलना नहीं चालू कर रहा है। ये देख सकते हैं सब मेरे प्लांट सब, ये सब मैं लाइन के हिसाब से नहीं रखी हूँ फ्रेंड्स। ये मेरा टेरेस में है। और ये कुछ दिन पहले मेरे गमले को मैं कलर करी थी, तो इसीलिए एक साइड उसको जमा करके रख दी हूँ फ्रेंड्स। तो जब थोड़ा सा फूल खिलना चालू हो जाएगा तो इनको सबको मैं लाइन पे कलर वाइज रखूँगी, सोची हूँ। तो उस समय देख, दिखने में बहुत सुंदर लगेगा। और क्या-क्या वैरायटी मेरे पास है उस समय आपको मैं दिखाऊंगी फ्रेंड्स। और सब गमले में मैं हर गमले में एक ही प्लांट लगाई हूँ फ्रेंड्स। एक प्लांट लगाने से रिज़ल्ट क्या होता है कि मिट्टी में जितना भी खाद रहता है, मिनरल्स रहता है, सब वही एक ही प्लांट को खाने को मिलता है। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ मेरा गेंदा का पौधा है और एक मेरा कोलियस है और ये देख सकते हैं। कुछ में बहुत अच्छा कलियाँ से भर गया है और गुलदाउदी का पौधा अच्छा घना है। कुछ मेरा थोड़ा कम ग्रोथ लिया हुआ है, ये देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, खिला नहीं है। खिलने के बाद आप लोगों के साथ एक बार और शेयर करूँगी कैसा मेरा गुलदाउदी का पौधा है बोल के। ये देखिए, इसमें ज़्यादातर मैं लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ फ्रेंड्स। मिट्टी में, मिट्टी तैयार करते समय खाली गोबर का खाद दे के मैं इसको मिक्स करे रहती हूँ, नीम खली और गोबर का खाद और प्लेन garden सॉइल। और बाद में मैं खाद ऐड करती हूँ, यही लिक्विड फर्टिलाइज़र। और कुछ दिन डीएपी जैसे कुछ वीक डीएपी देती हूँ, फिर पिंच करती रहती हूँ। पिंच करने के बाद थोड़ा घना होता है, पिंच करने से ही रिजल्ट अच्छा आता है। आप देख सकते हैं ये सब मेरा प्लांट देखने में जब फूल खिल के भर जाएगा तो देखने में बहुत सुंदर दिखेगा फ्रेंड्स। ये देखिए, और ये प्लांट मैं कैसे लगाती हूँ, मैं ये साल तो सीज़न चला गया फ्रेंड्स, कैसे मैं छोटे प्लांट लगाती हूँ उसको मैं अगले साल शेयर करूँगी। ये देखिए मेरा गुलदाउदी का पौधा। मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करिएगा। और मेरा, मैं यूट्यूब में नहीं हूँ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.